नमस्ते दोस्तों, ओल्ड इज़ गोल्ड में आपका स्वागत। स्वास्थ्य संबंधी चर्चा के अंदर आज हम अपनी बहन बेटियों के लिए और अपनी पोतियों के लिए एक उपहार लेके आए हैं आयुर्वेद का और घरेलू। इसका नाम है सौभाग्य सूंठी। सौभाग्य सूंठी, सूंठी बोलते हैं सौंठ को, यानी कि अदरक से जो बनती है उसको संस्कृत में सौंठ को सूंठी बोलते हैं। तो इस दवा का नाम है सौभाग्य सूंठी। अक्सर बहन बेटियों को डिलीवरी के बाद में जो कमजोरी और उसके अलावा कमर में दर्द, हाथ पैरों में दर्द, कई तरह के ये रोग घेर लेते हैं। कमजोरी सबसे पहले है, तो ऐसी स्थिति में ये सौभाग्य सूंठी इसका प्रयोग बहन बेटियों को कराना चाहिए और ये घर में ही तैयार करनी चाहिए। बाजार के अंदर देखो सही चीज नहीं मिलती और बहुत सरल है। इसके मैं कंटेंट्स बोलता हूँ सौभाग्य सूंठी का। देखिए, बढ़िया सौंठ अच्छी क्वालिटी की, उसको सुतवा सौंठ भी कहते हैं, बिल्कुल दूध की तरह वाइट आती है। अथवा वो न मिले तो सौंठ ही लें। सौंठ 125 ग्राम और गाय का असली घी 750 ग्राम, ये दोनों आप लेकर के गाय का दूध इतना लेवें कि ये इसमें समा जाए और इसके अंदर उठाते रहें। सौंठ सवा सौ ग्राम और गाय का घी साढ़े सात सौ ग्राम, इन दोनों को कढ़ाई के अंदर गाय के दूध के अंदर उठाते रहें। उठाते उठाते जब गाढ़ा हो जाए तो उसको एक बार वहां ब्रेक लगा दें। और खरबूज की मींगी, निसास्ता और सिंगाड़ा, ये 25-25 ग्राम इनका पाउडर बना के और उसके अंदर डाल देवें। इसके अलावा अश्वगंधा, मूसली सफेद, मोच रस, नागोरी गोंद, इलायची के दाने और शतावरी, ये 25-25 ग्राम इनका पाउडर करके भी उसमें डाल देवें। और तेज पत्ता, चंदन, तज, दवाई के फूल, ये 10-10 ग्राम इनका पाउडर भी उसमें डाल दें। और गोखरू, पीपर, काली मिर्च, बालछड़, नागरमोथा, कोच बीज, चीनिया गोंद, ये 5-5 ग्राम इनको भी कूट पीट के और उसमें डाल दें और सबको छान करके डाल दें। और चाशनी, बूरे की चाशनी इतनी बनावें कि उसका माजूम तैयार हो जाए। तो बूरे की चाशनी के अंदर इसका माजूम बन जाएगा और ये आप रख दें। इसकी खुराक एक चम्मच सुबह, चाय का चम्मच और एक चम्मच शाम को, रात को चाट के और ऊपर गाय का दूध पिए। मैं एक बार और समझा देता हूँ आपको, सौभाग्य शुंठी मेरा जहाँ तक ख्याल है आज से तीस चालीस साल पहले तो बाजार में मिलती थी, अब भी मिलती होंगी, क्योंकि आयुर्वेद का एक बहुत प्यारा स्त्रियों के लिए उपहार है। तो मैं दोबारा इसको बोलता हूँ, आपको सरल भाषा में समझाता हूँ। सौंठ लीजिए आप 125 ग्राम और गाय का असली घी, अगर गाय का घी असली ना मिले तो नहीं बनाना, नहीं बनाना, चाहे कोई भाव में आवे। गाय का असली घी साढ़े सात सौ ग्राम, इन दोनों को कढ़ाई के अंदर डाल के और दूध डाल दे में, और दूध डालने के बाद इनको रड़ाते रहें आप, गाढ़ा होने तक रड़ाते रहें। इधर आपको क्या तैयारी करनी है, खरबूज की मिंगी, निशास्ता, सिंगाड़ा, ये 25-25 ग्राम। और बोलता हूं मैं, अश्वगंधा, मूसली सफेद, मोचरस, नागोरी गोंद, इलायची और सतावरी, ये भी 25-25 ग्राम। फिर उसके बाद तेज पत्ता, चंदन, तर्ज, दवाई के फूल, ये दस दस ग्राम। फिर उसके बाद गोखरू, पीपर, काली मिर्च, बालछड़, नागरमोथा, कोंच के बीज, चीनिया गोंद, ये पांच पांच ग्राम। इन सब का पाउडर बना करके और बूरे की चाशनी के अंदर वो जो पहले का जो कढ़ाई के अंदर वो और ये पाउडर, ये सब डाल करके और माजूम तैयार कर लें। माजूम का मतलब यही होता है हलवे जैसा उसको तैयार कर लें, वही माजूम है। और कोई माजूम ये फारसी लफ्ज है, बहुत प्यारा लफ्ज। तो हलवे की तरह वो तैयार करके और कांच के या चीनी मिट्टी के बर्तन में रख ले में। और बहन बेटियों को जिनको भी कमर में दर्द, सिर में दर्द, कमजोरी कोई तरह की, ये कोई से मौसम में, किसी भी मौसम के अंदर ये दिया जा सकता है। एक चम्मच सुबह चाटे च्यवनप्राश की तरह, एक चम्मच रात को चाटे। तो ये सौभाग्य शुंठी बहन बेटियों के कमर के दर्द को और हाथ पैरों के दर्द को, गर्दन के दर्द को, शरीर के अंदर कहीं भी दर्द को नहीं रहने देगा। ये बहुत प्यारा आयुर्वेद का नुस्खा है, इसके समान नहीं। अगर कोई भी फार्मेसी ईमानदारी से, जैसे हमने बताया, अगर इतनी ही चीजें डाल करके प्योर अगर इसको तैयार करती है तो हम उसको साधुवाद देते हैं, धन्यवाद देते हैं। लेकिन आज सौभाग्य शुंठी मिलता है मुश्किल है, मिलता है बहुत सस्ता मिलता है, तो दिमाग में गणित नहीं बैठती कि ये लोग प्योरिटी इतनी रखते होंगे, क्योंकि ये घी कहाँ से लाएंगे। गाय का घी का भाव प्योर गाय का घी का भाव पंद्रह सौ रुपये किलो है, बिल्कुल सामने बना करके दे देते हैं। बाकी जो और डेयरी वाले और ये जितना भी बेचते हैं, सब नकली घी, कहीं भी असली का काम नहीं मेरे दोस्तों। इस घी को खाने के बनस्पत आप तिल का तेल, अभी तिल का मौसम है, आप तिल का तेल सामने गाने के पास बैठ करके दस किलो, पाँच किलो तिल खरीद कर निकलवाओ, वो खाओ, वो घी से भी दस गुनी ताकत रखता है सर्दी के अंदर तिल का तेल। उससे रोटी चुपड़ के खाइए आप, उसको ढोकले के अंदर खाइए, उसको आप किसी भी तरह खाइए, उसकी नमकीन बना के खाइए। तिल का तेल घी के समान गुण करता है इस मौसम के अंदर। और आयुर्वेद आयुर्वेद ने सबसे श्रेष्ठ तेलों के अंदर तिल के तेल को ही बताया है और किसी तेल को नहीं बताया। अब ये जैतून वगैरह ये तो अब प्रचलित हुए हैं, लेकिन सबसे उत्तम तिल का तेल ये जिसे हम भूल गए। खैर कोई बात नहीं, मैंने सौभाग्य शुंठी का आपको पूरा फार्मूला दिया और ये घर पे आप तैयार करके अपनी बहन बेटियों के लिए खिलाएं और रक्षा करें उनकी, उनको दर्द तकलीफ को सहन करें, आप लोग उनके दुख को दूर करें। और मैं ज़्यादा क्या कह सकता हूँ बहन बेटियों के लिए उपहार में ये नहीं कि सब आपको ही आपको दूंगा, अरे मेरे बहन बेटियां हैं उनके लिए भी तो मेरे को कुछ ना कुछ करके जाना है, नहीं तो कहेंगे बूढ़ा मर गया हमारे लिए कुछ भी नहीं छोड़ गया। खैर जो भी है, मेरे वीडियो को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks.